गौतम अडानी के भाई विनोध अडानी के साथ मिलके सेबी के नियमों के विरुद्ध फरजी कमपनियां बनाके पैसा भारत में लगा रहे थे सीधा सीधा मौनी लांडरिंग का मामला है भारत से पैसा विदेसों में जाता था विदेसों से पैसा अडानी की कमपनी में आता था अडानी की कंपनी के शेयर के दाम बढ़ाये जाते थे सभी पत्रकार बंदूओं को नमस्कार एक बहुत ही बड़ा आर्थिक प्रस्टाचार का मामला हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में इस साल जन्वरी माह में सामने आया था और बहुत बड़ा घोटाला दुनिया का एक बहुत बड़ा फैनेंसियल फ्राड एक आर्थिक प्रस्टाचार जो अडानी की कंपनीज ने किया था विदेश में बनी सेल कंपनीज के माध्यम से विदेश में बनी फरजी कंपनियों के साथ मिली भगत करके जो एक बड़ा भरस्टाचार और घोटाला अडानी ने किया था उसका खुलासा हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में जनवरी माह में हुआ था और आपको याद होगा उसके बाद पार्लेमेंट में हम लोगों ने आवाज उठाई कि अडानी की जाच कराई जाए उसकी कंपनियों की जाच कराई जाए जिस तरीके से बाहर से लाखों करोड रुपए अडानी की कंपनी में लगाया गया है और मैनुपिलेट करके फर्जी तरीके से भारत में अडानी की कंपनियों के शेयर के दाम बढ़ाए गये यानि कि शेयर का वास्तुविक मूल ले उतना नहीं था बावजूद इसके बाहर से पैसा लगा लगा कर उसके सेयर के दाम फर्जी तरीके से हिंदुस्तान में बढ़ाए गए और वो जो दाम बढ़ाए गए बढ़े हुए दामों पे जो सेयर यहां के लोगों ने खरीदा यहां के इन्वेस्टर्स ने खरीदा यहां के निवेस्कों ने खरीदा जब वो घोटाला खुला वो सेर धराम हुआ नीचे गिरा तो उन सारे निवेस्कों का पैसा डूप गया यह पूरा मामला था यह पूरा भरस्टाचार था उसके बाद आपको मालूम है सुप्रीम कोर्ट ने एक्सपर्ट की एक कमेटी का गठन किया एक्सपर्ट की कमेटी को रिपोर्ट देने के लिए कहा से भी इस जाच में इन्वाल्व हुई और उसके माध्यम से पूरा भरस्टाचार सामने लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा माननी सर वो चनैले ने कहा लेकिन बड़े आश्चर जनक तरीके से जिस सेवी को आर्थिक भ्रस्टाचार की जाच करनी थी मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं वो सेवी ये जानते हुए भी कि इसमे भ्रस्टाचार हुआ है और ये बात मैं इसलिए कह रहा भी आगे दूँगा आपको मैं इन्वर्टेट कामा में फिर से रिपीट कर रहा हूं सेवी ये जानते हुए भी कि आडानी ने भ्रस्टाचार किया है सुप्रिम कोर्ट के आँख में धूल जोकने का काम कर रही है सुप्रिम कोर्ट में सेवी ने जाके कहा कि जो एक्सपर् करते हैं तो यह जर्णी विदाउट डेस्टिनेशन होगी कि ऐसी यात्रा जिसका कोई लक्ष कि कोई दूर्ण